हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल vivek rana stocks पर दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि कोई अपडेट मिस ना हो सके। साथ में टेलीग्राम, ट्विटर और इंस्टा फॉलो कर सकते हो, लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों फाइनली वो घड़ी आ चुकी है जिसका आप सभी को इंतज़ार था, राइट। एक penny stock है जो चार सौ सत्तर रुपये से गिरकर ऑलमोस्ट पचास पैसे में सपोर्ट लेके ऊपर जाने का प्रयास कर रहा है। एंड ये स्टॉक हमने आपको रिकमेंड किया था जस्ट एक जनरल व्यू के लिए कि आप स्टॉक को नज़रों में रख सकते हो, जस्ट एक इतना व्यू होता है, राइट। एंड अगर आपने इस स्टॉक को अभी तक होल्ड किया हुआ है तो डेफिनेटली वीडियो को अंत तक देख लेना, आपके लिए वीडियो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। और कुछ सेटअप रूल है, जब भी किसी penny stock में इन्वेस्टमेंट करो तो इस रूल को पक्का फॉलो कर लेना, राइट। कमेंट करने से पहले सौ बार सोच लिया करो कि मैं क्या आपको आ, बोलता हूँ और क्या गाइड देता हूँ, ठीक है। जो गाइडेंस दी जाती है, राइट, दो percent of your monthly income, उससे ज़्यादा penny stock में इन्वेस्टमेंट मत करो और अपने लालच को रखो अपने पॉकेट में बंद, ठीक है। और जहाँ प्रॉफिट बुकिंग करनी होती है वहाँ कर लिया करो। जैसे ये स्टॉक था, बहुत क्लियर कहा था एक रुपये तीस पैसे तक स्टॉक जा सकता है, वहाँ पर एक बार प्रॉफिट बुकिंग कर लेना। प्रॉफिट बुकिंग का मतलब क्या होता है आप लोगों को नहीं पता तो जाके सीखो पहले प्रॉफिट बुकिंग क्या होता है, उनके लिए बोलना जो नीचे कमेंट करते हैं, राइट। और ध्यान रखो भाई, penny stock है, पैसा जीरो भी हो सकता है, ठीक है। जीरो का मतलब समझ जाओ क्या कहना चाहता हूँ कि सस्पेंड भी हो सकता है, तो इसलिए सोच समझ के इन्वेस्टमेंट करो। उसके लिए हमने एक रास्ता निकाला है, दो percent of your monthly income, इससे ज़्यादा इन्वेस्ट मत करो, ठीक है। जब आपको एक्सपीरियंस हो जाए stock market पर देन यू कैन, ठीक है। शुरू शुरू में हर बॉल में छक्का मारने का हो सकता नहीं है, सिंगल लेके भी काम चलाया जा सकता है। तो हमें अभी सिंगल खेलना है, छक्का जब मारेंगे जब ज़रूरत होगी, राइट। तो दिखाता हूँ स्टॉक का नाम, कुछ भी पसंद आएगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। जैसे आपको पता है संडे, जी हाँ तो संडे नज़दीक है, संडे को मेरी प्राइवेट क्लास होती है, उसमें आपको सिखाया जाता है जो भी आप लोग कमेंट करते हो। तो इस बार संडे को शायद फिबोनाची लेवल्स के ऊपर काम किया जाएगा। अगर आप जानना चाहते हो कि लेवल्स कैसे निकाले जाते हैं, टारगेट कैसे सेट किए जाते हैं, तो डेफिनेटली आप उस क्लास में आ सकते हो। क्लास में आने का जो तरीका होगा, एक एप्लीकेशन लगेगी, एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी। फ़ीस क्या है, इस वीडियो को शेयर कर दो फेसबुक पे, ठीक है, लाइक कर दो, कमेंट कर दो और डायरेक्ट मैसेज कर दो मुझे मेरे इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम चैनल पर वी आर स्टॉक्स करके है, या ट्विटर में कर दो या टेलीग्राम में कर दो, ठीक है। जो व्यक्ति स्क्रीनशॉट के साथ करेगा उसको डेफिनेटली क्लासेस के लिंक मिल जाएंगे। अभी तक क्लास चौदह हो चुकी है, क्लास पंद्रह होने वाली है। तो अगर आपको सीखना है मोस्ट वेलकम है, मोस्ट स्वागत है, साथ में सीखेंगे, साथ में ग्रो करेंगे। तो लेके चलता हूँ स्टॉक के नाम की तरफ, जिसका नाम है viaan industries ltd। जी हाँ दोस्तों, बहुत इंतज़ार किया आप लोगों ने, स्टॉक लगातार लोअर सर्किट में था, आज स्टॉक में एक अपर सर्किट देखने को मिला है। तो दिखाता हूँ मैं क्या बातें कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हो वियान इंडस्ट्री का मैंने चार्ट खोला हुआ है। स्टॉक ने एक रुपये अट्ठावन पैसे का हाई लगाया था एंड मेरे लास्ट वीडियो में मैंने आपको बहुत क्लियर कहा था stock could take support around seventy पैसे एंड यहाँ से स्टॉक आराम से एक रुपये चालीस पैसे, एक रुपये तीस पैसे जा सकता है। एंड दोस्तों स्टॉक ने बिल्कुल वही किया, डेढ़ रुपये और एक रुपये साठ पैसे के आसपास स्टॉक ने हाई टेस्ट किया, उसके बाद स्टॉक नीचे गिर गया और नब्बे पैसे के आसपास दोबारा स्टॉक में एक रिवर्सल, रिवर्सल मतलब एक हरा कैंडल बना है, एक अपर सर्किट में क्लोज हुआ है। ठीक है दोस्तों, नब्बे पैसे के आसपास ही क्यों बना, जानने का प्रयास करते हैं इस वीडियो के माध्यम से। ठीक है, स्टॉक लगातार नीचे गिर रहा था लेकिन कोई स्टॉक में वॉल्यूम नहीं आ रहा था, मतलब कोई बायर नहीं आता, लेकिन नब्बे पैसे में अचानक से क्या हो गया भाई कि ये स्टॉक ऊपर चले गया। तो आप समझ पा रहे हो मैं क्या समझाना चाहता हूँ। मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि अकेले एक रिटेल की औकात नहीं है कि वो किसी स्टॉक को हिला सके। मतलब खासकर अगर हम एक penny stock को नहीं हिला सकते तो भाई सोचो हम क्या कर सकते हैं, हम कुछ नहीं कर सकते। फिर हमें सिर्फ जो ऑपरेटर कर रहा है, मतलब जिस स्टॉक में जिस बड़े प्लेयर का हाथ है, जो उस व्यक्ति को, जो स्टॉक को चला रहा है, बस आपको उसको फॉलो करना है, उसकी हर चाल को, मूवमेंट को फॉलो करना है। अगर आपने उसकी मूवमेंट को फॉलो कर लिया, आपका पैसा डेफिनेटली बनेगा। एंड दोस्तों बिलीव मी, आप लोग शायद इतना नहीं जानते, लेकिन मैं आपको एक बात बोलता हूँ कि जो ऑपरेटर होता है या कोई बड़ा प्लेयर होता है, उसका ज़रा साइकोलॉजी समझो और थिंकिंग पकड़ने का प्रयास करो कि वो स्टॉक को बाय और सेल कब करता है। जो मैंने ऑब्जर्वेशन किया भाई लास्ट कुछ सालों में, राइट, मैंने एक चीज़ नोटिस करी है भाई, वो चीज़ ना क्या होता है भाई, stock market में वो कभी भी एंट्री ना आर एस आई इंडिकेटर देखता है ना कुछ देखता है, ये तो मैं समझ चुका हूँ। वो क्या करते हैं, वो सपोर्ट रेजिस्टेंस को चेक करते हैं, रेजिस्टेंस वो सेल करते हैं। रियलिटी बता रहा हूँ, अभी आपको चार्ट के माध्यम से दिखलाऊंगा कि वो कैसे करते हैं। और सपोर्ट में बाय करते हैं, सपोर्ट में बाय करते हैं, रजिस्टेंस में सेल करते हैं, यही वो ये गेम करते हैं। सपोर्ट में बाय करते हैं, रजिस्टेंस में सेल करते हैं, और यही गेम कर करके वो अपना माल भरते हैं। और हम लोग क्या करते हैं, हम लोग बीच में बाय करते हैं। बीच में मतलब मान लो अगर सपोर्ट एक रुपये है तो हम डेढ़ रुपये बाय करेंगे और रजिस्टेंस दो रुपये है तो बहुत लोग तो ऐसे भी नमूने होते हैं जो दो रुपये के ऊपर स्टॉक को बाय करते हैं रजिस्टेंस के आसपास, ठीक है, और वहाँ पर उस ट्रैप हो जाते हैं और बाद में हमें नीचे कमेंट करके बोलते हैं सर डेढ़ रुपये के आसपास हमने वियान इंडस्ट्री बाय किया। अरे भाई तुम्हें किसने बोला था डेढ़ रुपये के आसपास बाय करने के लिए? हमने आपको क्या रूल बताया, दो परसेंट ऑफ मंथली इनकम, ठीक। और दूसरा रूल क्या है, जब भी आर एस आई इंडिकेटर अस्सी के ऊपर चले जाए डेली चार्ट में किसी penny stock में, उसमें भूल कर भी पैसा नहीं लगाना है। आपके कपड़े क्या, आपका मुंह भी काला हो सकता है, ठीक है, लॉस तो होना ही होना है, साथ में मुंह भी काला हो सकता है। ये एक रूल बता रहा हूँ, penny stock क्या हो, लार्ज कैप स्टॉक हो या मिड कैप स्टॉक हो, अगर R S I indicator eighty plus में चले जाए डेली चार्ट में तो आपको स्टॉक में भूल कर भी हाथ नहीं डालना है, अदरवाइज़ हाथ जल जाएगा, मुंह भी जल जाएगा। बात को समझने का प्रयास करो, ठीक। तो ये कुछ रूल है, इनको पक्का फॉलो कर लो। तीसरा रूल, एग्जिट, एंट्री अच्छी हो गई, एग्जिट भी अच्छी करो, मतलब जहाँ बोला गया है वहाँ स्टॉक में एग्जिट करो, लालच मत करो। लालच करोगे तो डेफिनेटली बुरा हो सकता है। लेके चलते भैया अब चार्ट की तरफ। तो चार्ट शेयर करने से पहले एक बार आज का वॉल्यूम देखो viaan industries ltd में। जो वियान इंडस्ट्री है, जैसे आपको पता है, प्रियंका, आई मीन प्रियंका बोल रहा हूँ मैं, शिल्पा शेट्टी जी की बेटे के नाम से कंपनी चलती है और 51% के आसपास का स्टेक शिल्पा शेट्टी के नाम से है। एंड दोस्तों स्टॉक ने चार सौ रुपये का हाई लगाया था, ठीक है, ऑलमोस्ट एक रुपये के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। एंड दोस्तों स्टॉक में एक अच्छी बात क्या है, वो ये है दोस्तों कि स्टॉक ने बोनस भी दिया और स्प्लिट भी किया, इसी वजह से स्टॉक आपका आज इतने सस्ते में आपको मिल रहा है। एंड दोस्तों सेकंड थिंग दोस्तों, बिलीव ऑन, देखो मेरे में बिलीव मत करो, आप खुद की रिसर्च में बिलीव करो। एक रुपये का स्टॉक में मुझे इतना तो लग रहा है कि स्टॉक यहाँ से पाँच रुपये तक जा सकता है, लेकिन भाई मेरे कहने से कुछ नहीं होगा, आप एक बार खुद की रिसर्च ऐड कर लेना। यहाँ नीचे अगर आप बात करते हैं आज कैसा कामकाज हुआ है, तो तीन लाख क्वांटिटी से ज़्यादा लोग ने पार्टिसिपेट किया और सभी की सब माल लोग घर लेके गए। अब बात करते हैं चार्ट की कि सपोर्ट रजिस्ट्रेशन में आपको क्या बता रहा था। दोस्तों देखिए, ये मैंने चार्ट खोल दिया स्टॉक का। एंड दोस्तों यू कैन सी भाई स्टॉक लगातार नीचे गिर रहा था, लेकिन भाई स्टॉक ने यहीं क्यों सपोर्ट लिया? सोचने वाली बात है, बहुत सोचने वाली, डीप सोचने वाली बात है। सोचो जरा, लगाओ चार्ट में दिमाग, क्यों स्टॉक लगातार हाई इसका पैटर्न बना रहा है। देखो हाई इसका, हायर हाइस का पैटर्न बना रहा है। एंड दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे भाई बहुत अच्छे तरीके से प्ले किया गया ये गेम, अच्छे तरीके से। ये रजिस्ट्रेशन जो है आप पास में जाके चेक, चेक करना, ये रजिस्ट्रेशन आपको दिख जाएगा कि ये डेढ़ रुपये के आसपास स्टॉक का रजिस्टेंस था। एंड दोस्तों देखिए ये, ये हाइस ने ब्रेक किया, मतलब हायर, हायर हाइस का पैटर्न बना रहा है, ठीक है, हाइस ब्रेक हो रहे हैं मतलब पैटर्न बना रहा है हायर हाइस का। लेकिन दोस्तों ध्यान दो, सपोर्ट की बात करते हैं, ये लो बनाया, ये लो बनाया, ये लो बनाया, एंड दोस्तों ये लो बनाया। देखिए लगातार जो लोज है वो इंटेक है, मतलब लोज कभी ब्रेक नहीं हो पा रहे। एंड दोस्तों देखिए स्टॉक ने दोबारा से सपोर्ट कहाँ लिया, देख सकते हो ये पूरा सपोर्ट एरिया था। क्यों? क्योंकि इस पीरियड में कंपनी ने स्टॉक के प्राइस ने ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट एक महीने का टाइम बिताया था और इसी टाइम के आसपास स्टॉक में दोबारा से एक कैंडल देखने को मिला हरा वाला, ठीक है। तो अगर आपने स्टॉक को बाय किया तो मैं बोलूँगा भाई बाय करो, टेंशन नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा जीरो होने वाला है या आपका पैसा बहुत बड़ा कर सकता है, ठीक है, इसलिए कह रहा हूँ। अब आप बोलेंगे सर मेरा पैसा फ्री का तो नहीं है, राइट, आपका पैसा शायद फ्री का हो। दोस्तों देखिए, किसी का पैसा फ्री का नहीं होता है, इसलिए बोला जाता है कि अपना रिस्क प्रोफाइल को ध्यान रखो, ठीक है। ये जो पैसा अभी आपने लगाया, क्या पता आपने हज़ार रुपये लगाया मान लो, ये हज़ार रुपये कल एक लाख भी बन सकता है अगर ये स्टॉक ऊपर चले जाए, और ये हज़ार रुपये जीरो भी हो सकता है, इतना तो मैं आपको बोल सकता हूँ, ठीक है। ब्लैक देखो, हम, हम आपको झूठे वादे करने हमें नहीं आते, सीधा मुंह पे बोलते, स्ट्रेट फॉरवर्ड होके बोलते हैं कि भाई अगर penny stock पैसा बनाना है तो रिस्क तो लेना पड़ेगा, लेकिन रिस्क अगर कैलकुलेटेड लोगे, कैलकुलेशन करके लोगे तो पैसा बनेगा, इतना बनेगा जिसकी कोई हद नहीं होगी। जैसे नाइसा कॉप पे बन रहा है, पीएमसी फिनकॉर्प पे बन रहा है, लोग तो पागलों की तरह स्टॉक को अब दो रुपये ढाई रुपये बाय कर रहे हैं पागलों की तरह, लेकिन हमने स्टॉक आपको बहुत पहले रिकमेंड किया था चौंतीस पैसे तीस पैसे के आसपास, तब अगर आपने बाय किया होता तब सुनी होती मेरी, तो आज कहानी कुछ अलग होती और आप चुपचाप मज़े ले रहे होते कि अगर वो स्टॉक अभी जीरो भी हो जाए आपको फ़र्क नहीं पड़ने वाला। क्यों? क्योंकि हमने अपनी कैपिटल स्टॉक से विड्रॉ कर ली है। कैपिटल विड्रॉ का मतलब क्या होता है, जिनको नहीं पता है, मेरा एक रूल है भैया, ये भी एक रूल है, ठीक है। जब हमें हंड्रेड परसेंट का किसी penny stock में पैसा बन जाए, गेन हो जाए, मैं अपनी कैपिटल अगर मैंने एक रुपये भी लगा रखा है तो मैं उसको विड्रॉ कर लूँगा, बाकी जो प्रॉफिट है उसको बड़े टारगेट के लिए रहने दूंगा। बड़े टारगेट का मतलब होता है बड़ा टारगेट समझ जाओ, ठीक है, नेक्स्ट पाँच से दस साल के लिए या तो जीरो होगा या तो भैया बहुत बड़ा बनेगा, ठीक। तो इस कॉन्सेप्ट के साथ मैं इन्वेस्ट करता हूँ penny stock में, ठीक है भाई। और आपसे भी रिक्वेस्ट करूँगा, आप भी इसी कॉन्सेप्ट से अगर इन्वेस्ट करोगे penny stock में तो काफ़ी अच्छी वेल्थ बन सकती है, जो आपके लार्ज कैप और जो मिड कैप और स्मॉल कैप फंड है, मतलब आपका जो भी पोर्टफोलियो है उससे सौ गुना रिटर्न दिखे जा सकते हैं। इतना पोटेंशियल है इन पेनी स्टॉक्स में। जिनको ये पोटेंशियल समझ आता है वो सोच समझ के इन्वेस्टमेंट करते हैं, जिनको समझ नहीं आता वो मूर्खों की तरह यही बोलते रहते हैं, सर इसका तो लॉस मेकिंग कंपनी है, इसके घाटे में है, कर्जा है, प्लेज हो रखा है, अलाना हो रखा है, फलाना हो रखा है। भाई stock market में हर महीने ना दो या तीन स्टॉक सौ सौ परसेंट का गेन देके जाते हैं। डिपेंड करता है आपकी नॉलेज और आपकी क्या बोलते हैं, आपने क्या स्टॉक को होल्ड किया उस समय। अगर आपको रिसर्च करनी आती है तो आप स्टॉक को निकाल पाओगे। हर महीने जाके चेक करो monthly chart, monthly gainer stocks, हर महीने एक स्टॉक आपको सौ परसेंट दो सौ परसेंट का गेन देके जाता है हर महीने। तो दोस्तों यहाँ पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, बस आपको उस घोड़े में सवार होना है जो घोड़ा ऊपर जा रहा है, समझ गए। तो भाई वीडियो को समाप्त करता हूँ। काफ़ी बड़ा ये लेक्चर हो गया I think, और भाई बहुत लोगों को सही पसंद नहीं आता है लेक्चर, लोगों को सिर्फ पसंद क्या होता है, भाई ये बताओ बाइक का करना है, सेल का करना है, ये बता दो बस, बाकी तो हम खुद कर लेंगे, ठीक है भाई। तो भाई समाप्त करता हूँ वीडियो को, राइट। खुशी पसंद आए तो लाइक पक्का कर देना, शेयर कर देना, मोटिवेशन मिलती है ऐसे वीडियो बनाने के लिए। और हो सके तो संडे वाली क्लास में मोस्ट welcome है, आपका स्वागत है, आइए साथ में सीखेंगे, साथ में ग्रो करेंगे, ठीक है भाई। तो ध्यान रखना बातों को जो आपको बताया है, जो आपको शायद कोई यूट्यूब में ना बताए, ठीक।